नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का News18 Madhya Pradesh Chhattisgarh देख रहे हैं आप। मैं हूं अपर्णा मौजम। शुरुआत कर रहे हैं बुलेटिन की बड़ी खबर के साथ। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, Guna में Congress चल सकती है बड़ा दांव, Digvijay singh पर लगा सकती है Congress दांव। Jyotiraditya scindia के खिलाफ मैदान में हो सकते हैं Digvijay singh. Guna में सिंधिया और Digvijay में क्या होगा मुकाबला, ये बड़ा सवाल यहां पर। Congress ने उम्मीदवारों के नाम की घोषणा नहीं की है। Guna से bjp ने उतार दिया है महाराज को, यानी कि jyotiraditya scindia को, और अब महाराज वर्सेस राजा मुकाबला करने का सोच रही है Congress. ये बता रहे हैं सोर्सेज कि Guna में digvijay singh को Congress उतार सकती है। हालांकि digvijay singh मना कर चुके हैं लोकसभा चुनाव लड़ने से। उनका कहना है कि अभी उनका राज्यसभा का कार्यकाल बचा हुआ है, लेकिन पार्टी आलाकमान फैसला ले सकता है कि Guna में digvijay singh को उतारा जाए। सात तारीख को सीईसी की बैठक होनी है, उसके बाद ही चीजें साफ हो पाएंगी। तो Guna में मुकाबला हो सकता है महाराज वर्सेस राजा का।
Madhya Pradesh की गुना शिवपुरी सीट पर bjp के उम्मीदवार का ऐलान होते ही यहां की सियासी हलचल बढ़ गई है। Congress ने अभी तक अपने पत्ते नहीं खोले हैं, लेकिन कयास ये लगाए जा रहे हैं कि पार्टी यहां पर पूर्व मुख्यमंत्री Digvijay singh को bjp उम्मीदवार Jyotiraditya scindia के सामने खड़ा कर सकती है।
बात वही है कि Jyotiraditya scindia जी जिनसे चुनाव हारे उन्हीं के शरण में चले गए, तो ये कोई बहादुरी की निशानी नहीं है।
वजह साफ है कि गुना शिवपुरी की राघोगढ़ विधानसभा सीट Digvijay singh की परंपरागत सीट है। इस पर उनके बेटे जयवर्धन सिंह लगातार तीसरी बार विधायक हैं। निश्चित ही समीकरण का Congress को कुछ फायदा मिल सकता है, क्योंकि इसी सीट से पिछले चुनाव में Jyotiraditya scindia Congress के टिकट पर चुनाव लड़े थे और उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। Digvijay singh उन्हें खुलकर चुनौती दे रहे हैं कि उन्होंने बहादुरी की निशानी पेश नहीं की। वहीं bjp ने Congress के पास दूसरे कोई भी विकल्प ना होने का दावा किया है। उनका दावा है कि Congress के पास ना तो नेता है, ना नीति, ना विचार है। Congress का अपना मन है, वो जिसको लाना है लेकर आए, क्योंकि वो तो ये तलाश रहे हैं कि जमानत किसकी बचेगी।
ये Congress के पास न नेता, न नीति, न विचार, Congress का अपना मत है। उनको जिसको लाना लाना है, वो तो ये तलाश रहे हैं कि जमानत कौन की बच पाए, इस बात में Congress लगी हुई है। और निश्चित तौर पे मोदी जी की जो विजन है, दो हज़ार सैंतालीस का जो लक्ष्य है और वर्तमान की जो परिस्थितियां हैं, उससे स्पष्ट तय है कि इस बार उनतीस की उनतीस सीटें भारतीय जनता पार्टी प्रचंड बहुमत से जीतेगी।
वैसे गुना सीट के इतिहास पर नजर डालें तो यहाँ हमेशा किसी का वर्चस्व नहीं रहा है। साल उन्नीस सौ बावन के चुनावों में गुना सीट से हिंदू महासभा के वीजी देशपांडे जीते थे। साल उन्नीस सौ सत्तावन और उन्नीस सौ बासठ के चुनाव में Congress के विजय राजे सिंधिया और राम सहाय पांडे जीते। साल उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव में ये सीट स्वतंत्र पार्टी के हिस्से में आई थी और साल उन्नीस सौ इकहत्तर में यह भारतीय जनसंघ का उम्मीदवार जीता। इसी तरह कभी Congress तो कभी-कभी bjp के हिस्से में सीट आती रही है। बीते दौर का सिंधिया रियासत में आने वाली गुना शिवपुरी सीट में Jyotiraditya scindia महाराज के नाम से जाने जाते हैं और इलाके के लोग digvijay singh को दिग्गी राजा कहते हैं। ऐसे में अगर digvijay singh Congress की तरफ से उतारे गए तो गुना में राजा वर्सेस महाराजा का मुकाबला दिलचस्प होगा।
लाइव जुड़ रहे हैं। अशरफ, सिंहासन की लड़ाई में गुना में मुकाबला महाराज वर्सेस राजा हो सकता है। अगर वाकई ऐसा हो गया तो दिलचस्प हो जाएगा ये खेल।
हाँ बिल्कुल, देखिए अगर ऐसा हुआ Jyotiraditya scindia bjp की तरफ से और Congress की तरफ से दूसरे राजा digvijay singh, तो दिलचस्प मुकाबला गुना में देखने को मिलेगा। हालांकि 2019 का जो लोकसभा चुनाव था दोनों ही हार गए थे। उस वक्त Jyotiraditya scindia Congress में थे और उन्होंने गुना से चुनाव लड़ा था, जबकि 2019 का लोकसभा चुनाव भोपाल से digvijay singh ने साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर के अगेंस्ट लड़ा था। दोनों ही digvijay singh भी और Jyotiraditya scindia चुनाव हार गए थे। लेकिन इस बार परिस्थितियां बदली हुई है। Jyotiraditya scindia भाजपा में है, कद्दावर नेता है और गुना से फिर चुनाव मैदान में किस्मत आजमा रहे हैं। और इस, इस वक्त अगर उनके सामने दूसरे राजा यानी digvijay singh आ जाते हैं तो राज, एक जो राजनीतिक सरगर्मियां हैं, राजनीतिक जो पारा है वो जरूर ऊपर चढ़ेगा और मुकाबला काफी दिलचस्प हो।
और लंबे समय तक साथ भी रहे हैं कि पार्टी में, तो एक दूसरे के दाव पेच से भी भली तरह से वाकिफ भी हैं। अशरफ, लौटेंगे आपके पास। अब अगली खबर का रुख कर रहे हैं, क्योंकि इस खबर पर जो मोहर लगनी है ना, वो लगनी है सीईसी की बैठक पर। यानी कि अगर digvijay singh को Congress उतारती है नहीं, वो Congress केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में साफ कर देगी, जो आज होनी है शाम छह बजे। Congress के एआईसीसी हेडक्वार्टर में यह बैठक होगी। Madhya Pradesh और छत्तीसगढ़ की सीटों को लेकर भी मोहर लगेगी। एमपी से जीतू पटवारी, उमंग सिंघार, ओमकार सिंह मरकाम इसमें शामिल होंगे। सूत्रों के मुताबिक एमपी में कई विधायकों को भी चुनाव लड़ाया जा सकता है। छिंदवाड़, बैतूल, छिंदवाड़ा, बैतूल, राजगढ़, झाबुआ, गुना, धार, देवास, सीधी पर पहली लिस्ट में अनाउंसमेंट संभव मानी जा रही है। छत्तीसगढ़ की सभी ग्यारह सीटों पर भी उम्मीदवारों के नाम की घोषणा पार्टी कर सकती है।
तो एमपी की मेन मेन सीट्स पर अनाउंसमेंट हो सकती है और छत्तीसगढ़ में क्योंकि 11 ही सीटें हैं लोकसभा के, तो 11 की 11 सीटों पर आज प्रत्याशियों के नाम का ऐलान Congress कर सकती है। बहरहाल सबकी नजर टिकी हुई है सीईसी की बैठक पर। सीईसी की बैठक होगी, उसमें साफ हो पाएगा और किसके नामों पर मोहर लगती है उसका ऐलान आज शाम हो जाएगा। मध्य प्रदेश Congress के चीफ जीतू पटवारी, उमंग सिंघार इस बैठक में शामिल होंगे आज। अशरफ काजमी हमारे साथ, हमारे सहयोगी लाइव जुड़ रहे हुए हैं दिल्ली से, और ममता लांजेवार भी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। अशरफ, एक बार फिर मैं आपका रुख कर रही हूँ क्योंकि दिल्ली में आज ये बैठक होनी है और ये क्या कह रहे हैं आपके सोर्सेज, कितने नाम आज ओवरऑल Congress अनाउंस कर सकती है?
छत्तीसगढ़ से तो करीब करीब उम्मीद की जा रही है कि सभी 11 सीटों पे नामों का को फाइनल कर दिया जाएगा, क्योंकि छह जो हमारे सूत्र बता रहे थे कि छह सीटें हैं जिन पर सिंगल नाम गया है, जिस पे कोई विवाद ही नहीं है, सिर्फ उस पर हरी झंडी सीईसी को देनी है। पांच सीटों पर पैनल बनाया गया है, तो उसमें भी कोई ज्यादा विवाद लगता नहीं कि छत्तीसगढ़ में होगा, क्योंकि bjp ने अपने सभी उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। तो Congress के सामने स्थिति छत्तीसगढ़ में बहुत साफ है कि किस सीट पर कौन उम्मीदवार मैदान में है और जातिगत समीकरण क्या है, क्षेत्रीय समीकरण क्या है, उस उम्मीदवार की क्या अच्छाई है और क्या कमी है, सभी Congress जानती है। तो उसके लिए एक आसान ही बहुत है कि वो अपने उम्मीदवार उनके मुकाबले उतार सके और उसके जांच सके। तो Congress ने ये होमवर्क पूरा कर लिया होगा, उम्मीद ऐसी ही है। और उसी के मुताबिक आज केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक के बाद हो सकता है कि लिस्ट भी जारी कर दी जाए। इसके अलावा मध्य प्रदेश में भी bjp ने अपनी पूरी करीब करीब तस्वीर साफ कर रखी है।
जी।
यहां पर भी 24 सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान कर रखा है। पांच सीटों पर रणनीतिक तौर पर उन्होंने रोका हुआ। तो हो सकता है कि Congress जो है मध्य प्रदेश की तर्ज पर आ, आ, वो भी bjp की तर्ज पर मध्य प्रदेश में भी अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर दे, क्योंकि यहां पर भी bjp को Congress को कुछ खोने के लिए नहीं है। Congress के पास सिर्फ एक ही सांसद है छिंदवाड़ा से नकुलनाथ, तो बाकी 28 सीटों पर Congress जो है अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर सकती है, क्योंकि जितने भी उम्मीदवार अभी 24 जो bjp ने डिक्लेयर किए हैं, तो Congress उनको जांच पड़ताल करने के बाद उनका नफा नुकसान, जातीय समीकरण, क्षेत्रीय समीकरण क्या है, वो देखभाल करके उस पर सीईसी में फैसला ले सकती है और आज या कल छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश को लेकर लिस्ट जारी कर सकती है।
हम्म। ठीक है,
जी।
बिल्कुल नजर रहेगी हमारी उस पर। ममता लांजेवार भी जुड़ी हुई हैं। छत्तीसगढ़ की कोई भी सियासी हलचल है ममता से नहीं छिप पाती है। ममता, वहां पर क्या कह रहे हैं आपके सोर्सेज आज की इस बैठक को लेकर भी और जो अनाउंसमेंट हो सकती है 11 की 11 सीटों पर?
बिल्कुल देखिए, सुबह दीपक बैज से बात हुई है पीसीसी अध्यक्ष से और राय दिल्ली जाने से पहले उन्होंने बात की तो साफ ये कह दिया कर दिया कि 11 सीटों पर आज नाम आ जाएंगे। और जाहिर तौर पर यहाँ पर छत्तीसगढ़ में अगर हम बात करें तो काफ़ी कम समय है। पिछली बार की अगर बात करें तो छत्तीसगढ़ में सिर्फ दो विधायक, दो सांसद जो हैं वो Congress से हैं, एक दीपक बैज है और दूसरा ज्योत्सना महंत है। तो पहले ये कहा जा रहा था कि दीपक बैज जो हैं उन्हें वो मना कर रहे हैं, पहले तो वो इच्छुक थे, फिर उन्होंने मना किया, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि दीपक बैज जो है वो लड़ेंगे और ज्योत्सना महंत, दोनों के नाम अपनी सीटों से तय है। इसके साथ ही राजनांदगांव से भूपेश बघेल का नाम लगभग तय माना जा रहा है। भूपेश बघेल हालांकि सबसे पहले जब स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हुई थी तो उन्होंने मना कर दिया था, लेकिन उनका कहना था कि पूरे प्रदेश भर में मैं घूमना पसंद करूंगा, लोगों के बीच जाना पसंद करूंगा, लेकिन अब जो है भूपेश बघेल का नाम लगभग तय माना जा रहा है राजनांदगांव से। दूसरी तरफ बात करें तो टी एस सिंहदेव कह रहे थे कि पारिवारिक कारणों से, स्वास्थ्यगत कारणों से उनके घर में, परिवार में तबीयत खराब है तो वो नहीं लड़ेंगे चुनाव और काफ़ी मुश्किल स्थितियों से इस वक्त वो गुजर रहे हैं अगर हम बात करें तो पारिवारिक तौर पे, तो इसको लेकर लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि बिलासपुर से जो है वो एक स्क्रीनिंग कमेटी में साफ तौर पे उनके नाम पे सहमति बनी है और वो बिलासपुर से चुनाव लड़ेंगे। कांकेर की अगर हम बात करें तो बीरेश ठाकुर का नाम आगे चल रहा है और अनिला भेड़ अनिला भेड़िया जो है वो वहां से लड़ सकती है। दोनों के बीच में है। बीरेश ठाकुर को पिछली बार टिकट दी गई थी और मोहन मंडावी से हालांकि काफी कम उसमें वो। दूसरी तरफ अगर बात करें तो
जी।
दीपक बैज तय हो गए। रायपुर से जो सबसे महत्वपूर्ण जो सीट है और जिसमें से बृजमोहन अग्रवाल को bjp ने उतारा है और बृजमोहन अग्रवाल के को उतारने के पीछे ये भी कहा जा रहा है सीधे सीधे हिंदुत्व के चेहरे के तौर पर भी वो पूरे प्रदेश भर में एक मैसेज देना चाहते हैं और काफी कद्दावर नेता है, अब तक का रिकॉर्ड शानदार रहा है। पिछले इस बार जो है वो पैंसठ हजार वोटों से जीते हैं महंत रामसुंदर दास से, तो एक महंत को उन्होंने हराया है, तो साफ तौर पर इसलिए उनको भी सामने रखा गया। हालांकि इसके पीछे और भी कई तरह की बातें कही जाती हैं, लेकिन इसी, इसी इसको लेकर यह जरूर था कि Congress किसको उतारेगी।
ठीक है जी,
पिछली बार कन्हैया अग्रवाल को उतारेगी, इस बार विकास उपाध्याय जो हैं वो लगभग तय माने जा रहे हैं।
बिल्कुल। और सुगबुगाहटें तो बहुत हैं, लेकिन साफ जो है वो सीसी की बैठक के बाद ही हो पाएगा।
हालांकि राकेश गुप्ता, जो डॉक्टर राकेश गुप्ता है, जिन्होंने उत्तर
ममता लौटेंगे आपके पास। भोपाल से वासु चौरे भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। वासु, आप क्या देख पा रहे हैं भोपाल में किस तरह की हलचल है?
निश्चित तौर पर देखिए, ये बात तो पहले ही स्पष्ट हो गई थी कि जैसे ही मध्य प्रदेश से राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा गुजरेगी उसके बाद कभी भी सीट डिक्लेयर हो सकती है। तो अब राजस्थान में यात्रा प्रवेश कर चुकी है और मध्य प्रदेश को लेकर जो सियासी सरगर्मी है वो तेज हो गई है। तमाम बड़े नेताओं के जो नाम है वो सामने आए हैं, क्योंकि भोपाल से लेकर दिल्ली तक कई बैठकों का दौर चला, स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हुई। Congress ने दावा किया कि हमारे पास हर सीट पर चुनाव लड़ने के लिए पर्याप्त जो उम्मीदवार हैं और कई सारी सीटें तो ऐसी हैं जहां पर चार चार पांच पांच नाम भी पैनल में सामने आए, फिर उनको शॉर्टलिस्ट करके दो किया गया और स्क्रीनिंग समिति के सामने अब एक एक नाम जो है वो लगभग लगभग तय हो चुके हैं। ऐसी जो जा, जानकारी है वो सोर्सेस के हवाले से मिल रही है और किसी भी वक्त Congress की सूची जारी हो सकती है और जिसमें बड़े नाम जो है वो निश्चित तौर पर सामने आएंगे, चाहे फिर वो कमलेश्वर पटेल के नाम की चर्चा हो, सज्जन सिंह वर्मा के नाम की।
आप सभी को रोक रही हूँ यहाँ पर, वासु मैं रोक रही हूँ आपको यहाँ पर। उमा भारती प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, सीधे पहले वो प्रेस कॉन्फ्रेंस देखते हैं, सुनते क्या कह रहे हैं।
और जब मैं मना कर चुकी हूँ कि मुझे किस कारण से चुनाव नहीं लड़ना, तो उसको स्पष्ट कर दीजिए पब्लिक के सामने। क्योंकि मैं पार्टी का एक बहुत वरिष्ठ कार्यकर्ता हूँ। उम्र भले ही मेरी मोदी जी से 10 साल कम है, लेकिन पार्टी के प्रति जो मेरा योगदान है, जब पार्टी बन रही थी चौरासी से पार्टी बन रही थी, दो सीटों से यहाँ तक आ रही थी, उस यात्रा में तिरंगा आंदोलन, घुसपैठ के खिलाफ आंदोलन, राम जन्मभूमि आंदोलन, यहाँ सरकार बनाने की चेष्टा, ये सब काम मैंने बहुत मन से किए, बहुत ताकत से किए हैं। तो एक ऐसे व्यक्ति के आत्मसम्मान का ध्यान रखना होगा पार्टी को। मैंने जगत जी को परसों मेल किया कि ये, क्योंकि मैंने एक, एक अखबार मुझे बहुत प्रिय है, मैं उसका नाम नहीं लूँगी, Madhya Pradesh का, उससे मैं व्याकुल हो गई थी, तो मेरा फोटो उन्होंने लिखा कि ये साध्वी जी व्यथित हो गई हैं। नहीं, मैं बिल्कुल व्यथित नहीं हूँ, मैंने मना किया है कि गंगा का काम मेरे लिए सर्वोपरि है अभी। और वो 22 जनवरी को मेरे मन में दृढ़ता आई है, और वो दृढ़ता इतनी पक्की है कि मैंने रामलला को मिली हुई माला अर्पित की है गंगा जी को। जो रामलला को मत्था टेकते समय पुजारी ने एक माला मेरी तरफ फेंक दी थी उस दिन, भीड़ बहुत थी रामलला के दर्शन करने के लिए, वो माला मेरे हाथ में आ गई और वो मैंने गंगा को अर्पित की कि जैसे रामलला का काम हुआ दृढ़ निश्चय के साथ अशोक सिंघल की, मेरे दृढ़ निश्चय से गंगा का काम होगा, और इसके लिए दो साल पर्याप्त हैं। ये बात मैंने कन्वे कर दी। मैं चाहती थी कि पार्टी ही इसको कन्वे करती, जैसा 19 में अमित शाह जी ने मेरा बहुत सम्मान रखा था। जब मैंने कहा चुनाव नहीं लड़ना, गंगा का काम करना है, तो अमित शाह जी ने पार्लियामेंट बोर्ड में स्वयं, पार्लियामेंट बोर्ड में स्वयं घोषणा की और फिर।